जय हिंद प्यारे साथियों, स्वागत करता हूं आप सभी को इंडिया के नंबर वन स्टडी चैनल sampurna taiyari में। दोस्तों, जहां पे हम लोग आज हम लोग सीखने वाले हैं बौद्ध धर्म के बारे में। बौद्ध धर्म से एक रिलेटेड हम लोग टॉपिक लिए हैं और पूरा बौद्ध साहित्य एक ही वीडियो में, पूरा बौद्ध साहित्य एक ही वीडियो में हम लोग कवर करने वाले हैं। एक भी वीडियो, एक भी क्वेश्चन जो है एग्जाम में जो कि बौद्ध धर्म से अगर आता है आपके एग्जाम में एक भी क्वेश्चन, तो क्वेश्चन मिस नहीं करेगा। अगर आपके एग्जाम में जीके, जीएस या मैथ रीजनिंग के क्वेश्चंस आते हैं तो आप इस वीडियो को देख सकते हैं। और एक छोटा सा रिक्वेस्ट है कि वीडियो को लास्ट तक देखिएगा, क्योंकि इसमें हम लोग बिल्कुल ही स्टोरी की तरह एक बौद्ध धर्म का पूरा कहानी ही हम लोग जानने वाले हैं, तो काफ़ी इंपॉर्टेंट है और काफ़ी ध्यान से इसको सुनिएगा। बढ़ते हैं अपने कहानी की तरफ। दोस्तों, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बगल में एक छोटा सा बेल आइकन होगा उसको प्रेस ज़रूर कीजिएगा, ताकि जो भी नया नोटिफिकेशन आएगा हमारे हमारे चैनल पे अपलोड किया जाएगा जो भी वीडियो, उसका नोटिफिकेशन आप पे सबसे पहले पहुंच जाएगा। और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। अगर आप लोगों को वीडियो अच्छा लगेगा और अगर आप लोगों को लगेगा कि इस वीडियो से कुछ सीखने को मिला है तो अपने दोस्तों में शेयर भी कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा। चलिए आज हम लोग कहानी देखते हैं। ईसा पूर्व छठी सदी के मध्य में निम्न गंगा जो होती थी, निम्न गंगा के मैदान में बासठ धार्मिक संप्रदायों का उदय हुआ था, जिनमें जैन धर्म और बौद्ध धर्म काफ़ी महत्वपूर्ण हुए थे। दोस्तों, कॉपी और पेन लेके बैठ जाइएगा और चीज़ें नोट करते जाइएगा, जिनमें क्या हुआ था, बौद्ध धर्म और जैन धर्म काफ़ी महत्वपूर्ण हुए थे और बौद्ध धर्म संप्रदाय जो है सबसे महत्वपूर्ण थे, जो कि धार्मिक सुधार धार्मिक सुधार के परम शक्तिशाली आंदोलन के रूप में दोनों उभरे थे। चलिए सुनते हैं अपनी जो कहानी है, कहानी को सुनते हैं। कहानी दोस्तों एक राजा की है, जो किसी राज्य में एक राजा रह, रहा करता था और जिसका नाम क्या था, जिसका नाम था शुद्धोधन। क्या नाम था? शुद्धोधन। और यह दोस्तों लुम्बिनी के राज, लुम्बिनी का रहने वाला था। और लुम्बिनी कहाँ पे पड़ता है? नेपाल में, नेपाल में पड़ता है लुम्बिनी। और यह राजा जो था लुम्बिनी का रहने वाला था। और इनकी एक रानी थी, रानी का नाम था दोस्तों माया देवी। रानी का नाम क्या था? माया देवी एक रानी थी। क्या हुआ दोस्तों, कुछ समय पश्चात इन दोनों को एक पुत्र होता है और पुत्र का नाम इन्होंने क्या रखा? पुत्र का नाम इन्होंने सिद्धार्थ रखा। पुत्र का नाम क्या रखा दोस्तों? सिद्धार्थ रखा। एक लड़का होता है और उसका नाम सिद्धार्थ रखा जाता है। जैसे ही दोस्तों सात दिन होता है, सात दिन बाद जो ये सिद्धार्थ है, इस लड़के की माता का निधन हो जाता है। और इसका जो पालन पोषण है, एक इनकी मौसी थी जो कि इनकी मम्मी की छोटी बहन इनकी मौसी थी, उनका उनके द्वारा इनका पालन पोषण किया गया और ये बड़े होकर गौतम बुद्ध के नाम से प्रसिद्ध हुए, जो कि आप लोगों को पता है। तो यहाँ पे हम लोग ने ये सीखा कि जो गौतम बुद्ध का बचपन का नाम क्या था, सिद्धार्थ रखा गया था। अब दोस्तों यहाँ पे बात आता है गौतम बुद्ध के पिता का नाम क्या था। गौतम बुद्ध के पिता का नाम था शुद्धोधन और यह जो थे शाक्य गणराज्य के रहने वाले थे और शाक्य गणराज्य के वहाँ के प्रधान थे, ठीक है। और उनकी माता का नाम अभी अभी बताया, माता का नाम माया देवी था। पाँच सौ तिरसठ ईस्वी में गौतम बुद्ध का जन्म होता है, सिद्धार्थ का जन्म होता है। कहाँ पे होता है? लुम्बिनी में एक रुमिन देई गांव है। क्या है? रुमिन देई एक गांव है, वहाँ पे इनका जन्म होता है। उसके बाद में दोस्तों क्या होता है, उनकी माता के निधन होने के बाद में इनकी जो मौसी थी जिनका नाम था गौतमी प्रजापति, जिनका नाम था गौतमी प्रजापति, इनके द्वारा इनका पालन पोषण किया जाता है। और इनका जब शादी होता है तो इनकी शादी किससे होती है? इनकी शादी होती है यशोधरा। इनकी पत्नी का नाम यशोधरा था। इनका एक पुत्र होता है और पुत्र का नाम रखा गया था राहुल। पुत्र का नाम क्या रखा गया था? राहुल। यानी कि जो सिद्धार्थ थे उनके पुत्र का नाम सिद्धार्थ और जो यशोधरा थे उनके पुत्र का नाम क्या था? राहुल था। चलते हैं, बढ़ते हैं, धीरे धीरे समय बीतता गया और गौतम बुद्ध उनतीस साल के हुए। जब गौतम बुद्ध उनतीस साल के हुए तो उन्होंने क्या देखा, जब वे बाहर गए और बाहर की जब चारों ओर के दृश्यों को देखा और दृश्यों को देखकर दोस्तों वे बहुत ही चकित रह गए। सबसे पहले वे जब बाहर निकले तो उन्होंने देखा वृद्ध व्यक्ति को, जो कि बहुत ही बीमार व्यक्ति था, और वृद्ध व्यक्ति को उन्होंने देखा। जब वृद्ध व्यक्ति को उन्होंने देखा तो अपने पिता से पूछता है कि ये वृद्ध व्यक्ति कौन है, तो उन्होंने बोला कि बेटा ये वृद्ध व्यक्ति जो हैं सबको एक दिन बूढ़ा होना है। उसके बाद में दूसरा नंबर पे उन्होंने जब और आगे गए तो और आगे जाने के बाद में एक रोगी व्यक्ति मिला। रोगी को देखते हैं और रोगी को देखने के बाद में फिर आगे जब बढ़ते हैं तो आगे एक मृतक को देखते हैं तो अपने पिता से पूछते हैं ये क्या हो रहा है, तो उनके पिताजी जवाब देते हैं बेटा एक दिन सबको मरना है। आगे जब जाते हैं तो फोर्थ नंबर पे सन्यासी को देखते हैं। सन्यासी को देखते हैं तो पूछते हैं कि ये कौन सन्यासी है, ये कौन है जो कि दाढ़ी बढ़ाए हुए हैं और हाथ में डंडा लिए हुए हैं। तो उनके पिताजी बोलते हैं कि सबसे सुख सन्यासी बनने में ही होता है। तो गौतम बुद्ध क्या किए कि उसी समय दोस्तों उन्होंने जीवन से संबंधित चार दृश्यों से प्रभावित होकर घर को त्याग देते हैं और बुद्ध के घर के जो गृह त्याग का जो प्रतीक होता है बुद्ध बुद्ध के गृह त्याग का प्रतीक क्या होता है? घोड़ा को माना जाता है। बुद्ध के गृह क्या गृह त्याग का प्रतीक घोड़ा को माना जाता है। और उस उनके घोड़े का नाम कंथक था, यानी कि घोड़े के साथ में निकले थे घोड़ा को लेकर। और सारथी का नाम क्या था? उनके सारथी का नाम चन्ना बताया जाता है। उसके बाद में क्या होता है दोस्तों, जैसे ही ये अपने घर से निकलते हैं, अपने लिए एक गुरु बनाते हैं, उनके गुरु का नाम होता है अलार कलाम। क्या होता है? अलार कलाम उनके गुरु का नाम था, अलार कलाम। तो क्वेश्चन ये आ जाता है कि गौतम बुद्ध के गुरु का नाम क्या था? अलार कलाम, इसका राइट आंसर हो जाएगा। और अलार कलाम उन्होंने संन्यास काल में उनसे शिक्षा प्राप्त की। रुद्रक रामपुत्र उनके दूसरे शिष्य थे। अगर सेकंड गुरु सेकंड गुरु की बात किया जाए तो रुद्रक रामपुत्र उनके सेकंड गुरु थे, रुद्रक रामपूर्व। और बुद्ध ने उरुवेला, यानी कि जो बोध गया में पड़ता है, उरुवेला बोध गया में पड़ता है, उरुवेला में निरंजना नदी के तट पर कठोर तपस्या की तथा सुजाता नामक लड़की के हाथों से खीर खाकर उपवास तोड़ा था। वहाँ पे ये कहानी बताई जाती है कि उन्होंने उरुवेला के बोध गया में निरंजना नदी के तट पर काफ़ी दिनों से तप, तपस्या करते हैं और वहाँ पे एक सुजाता नामक की लड़की रहती है, उनके हाथों से खीर खाते हैं और अपना उपवास तोड़ते हैं। धीरे धीरे समय बीतता है। 35 वर्ष की आयु में वैशाख पूर्णिमा के दिन, वैशाख पूर्णिमा के दिन में बोधगया में एक पीपल के वृक्ष के नीचे उन्हें ज्ञान की प्राप्ति होती है, जिसे संबोधि बोला गया है। जिसे क्या बोला गया है? जिसे संबोधि बोला गया है। और दोस्तों एक बात बता दूं, जब महात्मा बुद्ध अपने घर को त्यागे थे, जब महात्मा बुद्ध अपने घर को त्यागे थे तो उस घर के त्यागने को महाभिनिष्क्रमण बोला गया। क्या बोला गया? महाभिनिष्क्रमण बोला गया, उसको महाभिनिष्क्रमण बोला गया। कहाँ पे थे हम लोग? जब 35 वर्ष के हो जाते हैं तो वैशाख पूर्णिमा पूर्णिमा के दिन उनको ज्ञान की प्राप्ति हो जाती है और पीपल के वृक्ष के नीचे जिन्हें संबोधि कहा गया, तब से वे भगवान बुद्ध अर्थात बुद्ध के नाम से जाने जाते थे और पीपल के वृक्ष बोधि वृक्ष कहलाने लगा। जो पीपल का वृक्ष था उसे बोधि वृक्ष का नाम दिया गया, बोधि वृक्ष उसे कहा जाने लगा। बुद्ध को जो तथागत वस्तुओं के वास्तविक जानकार और मैत्रेय और शाक्य मुनि भी कहा जाता है। मैत्रेय और शाक्य मुनि बुद्ध को इन नामों से भी पुकारा जाता है। अगला दोस्तों आता है बुद्ध का जो ज्ञान की प्राप्ति तो हम लोगों ने देख ली। बुद्ध के प्रथम गुरु अलार कलाम थे, जिन्होंने संन्यास काल में शिक्षा प्राप्त की और रुद्रक रामपुत्र उनके दूसरे गुरु थे।
अगला आ जाता है धर्म चक्र प्रवर्तन। धर्म चक्र प्रवर्तन क्या है? बुद्ध ने अपने ज्ञान का जो प्रवचन था वह प्रथम प्रवचन जो दोस्तों सारनाथ में दिया था। प्रथम जो ज्ञान का प्रचार प्रसार प्रवचन था सारनाथ में दिया था। और सारनाथ में पांच ब्राह्मणों के समक्ष, पांच ब्राह्मण थे जिनका नाम आ जाता है भद्दी, वप और थर्ड नंबर पे औज, फोर्थ नंबर पे अस्सजी। अस्सजी ये सब दोस्तों ब्राह्मण के नाम थे। और फाइव नंबर पे कौंडीय, फाइव नंबर पे कौंडीय, ये फाइव ब्राह्मण थे। इनको आ, सबसे पहला प्रवचन दिया था जिसको धर्म चक्र प्रवर्तन बोला गया। आनंद दोस्तों बुद्ध का प्रिय शिष्य था तथा बुद्ध आनंद को ही संबोधित करके अपने उपदेश देते थे। जो भी उपदेश देना होता था आनंद को संबोधित करके ही अपना उपदेश दिया करते थे। आनंद के कहने पर ही गौतम बुद्ध ने संघ में स्त्रियों के प्रवेश की अनुमति दी थी। नहीं तो पहले क्या होता था कि गौतम बुद्ध जब भी भाषण दिया करा दिया करा करते थे तो उस समय स्त्रियों का जो प्रवेश था वर्जित था, स्त्रियां प्रवेश नहीं कर सकती थी। लेकिन आनंद के कहने पर, जो कि उनके प्रिय शिष्य थे, उनके कहने पर स्त्रियों का प्रवेश अनुमति दे दिया जाता है। और महाप्रजापति गौतमी जो कि बुद्ध की सोकॉल्ड यानी कि विमाता थी, मौसी थी उनकी, उनको प्रथम बौद्ध संघ में प्रवेश मिलता है। अगला दोस्तों ये आता है बुद्ध से संबंधित महत्वपूर्ण घटनाएं एवं उनके प्रतीक। देखते हैं बुद्ध से संबंधित प्रमुख महत्वपूर्ण घटनाएं एवं उनके प्रतीक। जब माता के गर्भ में थे तो हाथी उसका प्रतीक था। बुद्ध का जन्म जब हुआ तो उस समय कमल प्रतीक था। जब गृह त्यागते हैं तो उस समय घोड़ा उसका प्रतीक था। और ज्ञान की प्राप्ति के समय बोधि वृक्ष यानी बोधि वृक्ष के नीचे उनको ज्ञान की प्राप्ति हुई थी। प्रथम उपदेश धर्म चक्र उनका कहलाता है और इंद्रियों पर विजय भूमि स्पर्श कहलाता है। उसके बाद में जब महापरिनिर्वाण करते हैं तो एक करवट सोना, इसके बारे में हम लोग आगे अभी चर्चा करेंगे। महापरिनिर्वाण क्या होता है, महापरिनिर्वाण के बारे में देखते हैं। गौतम बुद्ध ने 80 वर्ष की उम्र में यानी कि चार सौ तिरासी ईस्वी पूर्व उनका जन्म हुआ था, पाँच सौ तिरसठ ईस्वी पूर्व में, और चार सौ तिरासी ईस्वी पूर्व में चुंद नामक एक कर्मकार के हाथों सुकर खाने के उपरांत क्या हुआ था दोस्तों, वहाँ पे एक जो चुंद जिसका नाम था, कर्मकार था एक, जिसके हाथों से सुकर खा लिए थे। सुकर खाने के उपरांत में कुशीनगर में स्वर्गवासी हुए और इस घटना को महापरिनिर्वाण बोला जाता है। इस घटना को क्या बोला जाता है? महापरिनिर्वाण इस घटना को बोला जाता है।
बुद्ध की मृत्यु के बाद उनके जो अवशेष थे उसको आठ भागों में बांट दिया गया और जी और आठ स्तूपों का निर्माण किया गया। उनकी मृत्यु के बाद में आठ भागों में बांट दिया जाता है और आठ स्तूपों का निर्माण किया जाता है। अगला दोस्तों देखते हैं बुद्ध के अनुयायी जो बुद्ध के प्रचार प्रसार, बुद्ध के जाने के बाद में भी प्रचार प्रसार में लगे रहे। आनंद, उपाली, सारिपुत्र, जीवक, अजात शत्रु जो कि मगध का नरेश था, अशोक, देवदत्त, घोसाल, महाप्रजापति गौतमी जो कि उनकी मौसी थी, उनका पालन पोषण जिनके द्वारा किया गया था, बिंबिसार की पत्नी क्षेमा, सुनंदा और प्रसेनजीत जो कि कौशल के नरेश थे। ये सब गौतम बुद्ध के जो प्रचार प्रसार का कार्य करने लगे। बुद्ध ने सांसारिक दुखों के संबंध में चार आर्य सत्यों का उपदेश दिया था। चार आर्य सत्य क्या दिए थे उन्होंने? एक तो दिया था दुख, दूसरा दुख समुदाय, दुख समुदाय और तीसरा दुख निरोधगामी और चौथा दुख निरोध। तो दोस्तों ये जो चार सत्य थे ये बुद्ध के, गौतम बुद्ध के द्वारा दिया गया था। उसके बाद में यहाँ पे गौतम बुद्ध द्वारा जो महत्वपूर्ण संगतियाँ हुई थी, गौतम बुद्ध के द्वारा संगतियाँ हुई थी जो कि आपका एग्जाम में बार बार क्वेश्चन यहाँ से पूछता है। तो कौन कौन सी संगति हुई थी? सबसे पहला दोस्तों प्रथम बौद्ध संगति जो कि राजगृह के सप्तपर्णी गुफा में चार सौ तिरासी ईस्वी पूर्व में होता है। यानी कि गौतम बुद्ध के मृत्यु के बाद में सबसे पहला चार सौ तिरासी ईस्वी पूर्व में राजगृह के सप्तपर्णी गुफा में एक बौद्ध संगति होती है, जिसमें अजात शत्रु के संरक्षण में आयोजित होता है यह संगति, और उसके अध्यक्ष भिक्षु महाकश्यप उपाली थे। इस संगति के दौरान क्या हुआ कि इस संगति के दौरान बुद्ध के जो शिक्षिकाओं को सूत पिटक और शिष्यों को, शिष्यों के लिए निर्धारित नियमों के लिए विनय पिटक में संरक्षित किया गया था। बुद्ध के शिष्य आनंद ने सूत पिटक का और उपाली द्वारा विनय पिटक का संकलन किया गया था। काफ़ी इंपॉर्टेंट है, क्वेश्चन एग्जाम में पूछ देता है। द्वितीय बौद्ध संगति की अगर बात करें, दूसरी बौद्ध संगति जो कि वैशाली में तीन सौ तिरासी ईस्वी पूर्व में हुआ था, वैशाली में हुआ था तीन सौ तिरासी ईस्वी पूर्व में। दोस्तों अब आप लोग कंफ्यूज मत होइएगा कि यहाँ पे चार सौ तिरासी ईस्वी पूर्व में हुआ था और यहाँ पे तीन सौ तिरासी ईस्वी पूर्व में कैसे हो गया। तो यहाँ पे तीन सौ तिरासी ईस्वी जो है ये बीसी है, यानी कि बिफोर क्राइस्ट होता है। अब एडी और बीसी क्या होता है इसको हम लोग समझेंगे, पहले इस क्वेश्चन को देख लेते हैं। द्वितीय बौद्ध संगति को पहले हम लोग समझ लेते हैं। तीन सौ तिरासी ईस्वी पूर्व में द्वितीय बौद्ध संगति होती है वैशाली में। शिशुनाग वंश के शासक काला अशोक के संरक्षण में आयोजित होता है और विनय पिटक अनुशासन के नियमों में विवाद का कारण इस संगति के दौरान बौद्ध धर्म स्थावीर और महासंघिक नामक दो गुटों में बट गया। बौद्ध धर्म क्या होता है कि जो यहाँ पे आनंद द्वारा सूत पिटक और उपाली द्वारा विनय पिटक का संकलन किया गया था, तो विनय पिटक का विरोध हो गया और विरोध होने के कारण बौद्ध धर्म जो था दो भागों में बट गया, एक अस्थावीर और एक महासंघिक। तो दोस्तों यहाँ पे ये भी देख लेते हैं इस एडी और बीसी का ये क्या, दोस्तों एडी और बीसी क्या होता है। तो अभी हम लोग जो है ईसा मसीह के जन्म से बाद जो आता है, यानी कि ईसा मसीह के जन्म के बाद जो आता है उसे हम लोग एडी बोलते हैं, और ईसा मसीह के जन्म के पहले हम लोग क्या बोलते हैं, बीसी बोलते हैं। जैसे दोस्तों अभी चल रहा है दो हज़ार, दो हज़ार बीस चल रहा है, 2000 क्या चल रहा है, 2020 चल रहा है, 2020 के बाद आएगा 21, 22, 23, यानी कि आगे की तरफ बढ़ रहा है। और यहाँ पे क्या होता है, अभी मान लीजिए कि 20 चल रहा है तो इसमें नीचे की तरफ जाता है 19, 18, 17, ऐसे होता है, इसमें ऐसे काउंट किया जाता है, तो यही बीसी होता है। बढ़ते हैं अगले बौद्ध संगति की तरफ, तृतीय बौद्ध संगति, थर्ड बौद्ध संगति जो कि पाटलिपुत्र में 250 ईस्वी पूर्व में हुआ था। 250 ईसा ईस्वी पूर्व यानी कि 250 बीसी में हुआ था, पाटलिपुत्र में हुआ था। और यह जो तृतीय बौद्ध संगति थी अशोक के संरक्षण में आयोजित हुआ था। इस संगति के अध्यक्ष मोगलीपुत्र तीस थे, जो कि मोगली के मोगलीपुत्र थे तीस, इनकी अध्यक्षता में यह संगति किया गया। और इस संगति के दौरान अभिधम्म पिटक का संकलन किया गया। बौद्ध धर्म द्वारा अभी तक आप लोगों ने कितना देखा, एक दे, देखा सूत पिटक, एक देखा विनय पिटक, और एक अभी आ जाता है तृतीय बौद्ध संगति में अभिधम्म पिटक का संकलन होता है। तथा सदभेद रोकने के लिए कुछ संकलित कठोर नियमों का निर्माण किया जाता है। सदभेद रोकने के लिए कुछ वहाँ पे तृतीय बौद्ध संगति में कुछ कठोर नियम बनाए जाते हैं। इस प्रकार बौद्ध धर्म की शिक्षाओं को तीन ग्रंथों में संकलित कर दिया जाता है, जिसे त्रिपिटक कहा जाता है। त्रिपिटक के रूप में बौद्ध धर्म को संकलित कर दिया जाता है और ये होते हैं सूत पिटक पहला, अभिधम्म तीसरा, अभिधम्म दूसरा और विनय पिटक दोस्तों तीसरा हो जाता है। अगला चतुर्थ बौद्ध संगति जो होती है कुंडलवन, कश्मीर में बहत्तर ईस्वी पूर्व में कुंडलवन में होती है। चतुर्थ बौद्ध संगति कुंडलवन में कश्मीर में बहत्तर ईस्वी पूर्व बहत्तर बीसी में होती है, बिफोर क्राइस्ट। और कुषाण के शासक जो कनिष्क थे, कनिष्क थे, उनके शासनकाल में इसको आयोजित किया गया और इसके अध्यक्ष थे वसुमित्र। इस संगति के दौरान विभास शास्त्र नामक टीका का संकलन किया गया तथा बौद्ध धर्म दो संप्रदाय हीनयान और महायान में विभाजित हो गया। चतुर्थ बौद्ध संगति में भी दोस्तों टोटल छः बौद्ध संगतियाँ हुई थी। चतुर्थ बौद्ध संगति में भी बौद्ध जो धर्म है दो भागों में बढ़ जाता है, एक को हीनयान नाम दिया गया और दूसरे को महायान नाम दिया गया।
अगला है पांचवा बौद्ध संगति जो कि मोंडलो मांडले मांडले वर्मा में 1871 ईस्वी में पांचवी बौद्ध संगति होती है। मिंदन मीन के संरक्षण में आयोजित इस संगति के अध्यक्ष जगर भी वामसा थे। नारिंद भीदजा और सुमंगल समी इनके तीन अध्यक्ष उस समय पांचवी बौद्ध संगति में बनाए गए। इस संगति के दौरान क्या होता है कि बुद्ध की सभी शिक्षाओं का व्याख्या एवं व्यवस्थित जांच की गई ताकि यह पता लगाया जा सके कि इनमें से किसी नियम को बदला या हटाया गया है। इसमें क्या होता है कि सारे नियम को जांच करते हैं अच्छी तरह तरीके से कि पता लगाने के लिए यह कि इसमें कोई नियम हटाया तो नहीं गया है, इसलिए जांच किया जाता है। और चौथी छठी बौद्ध संगति जो कि लास्ट बौद्ध संगति थी, इसको दोस्तों काबा आए में उन्नीस सौ चौवन ईस्वी में, इसको यहाँ पे अब उन्नीस सौ चौवन एडी प्रारंभ हो गया, काबा आए में छठी बौद्ध संगति किया जाता है। वर्मा सरकार के संरक्षण में प्रधानमंत्री यू नू के नेतृत्व में आयोजित इस संगति की अध्यक्षता महर्षि सयादव और भद्रता विसित सार भी वामसा ने की थी। इस संगति का आयोजन मूल धम्म और विनय पिटक को संरक्षित करने के उद्देश्य से किया गया था। और इस संगति के दौरान महाभाषण गहा का निर्माण किया गया, जो भारत के सप्तपर्णी गुफा के समान है, जहां बौद्ध संगति का आयोजन किया गया था। इस संगति में आठ देशों के 500 बौद्ध विद्वानों ने भाग लिया था। जो छठी बौद्ध संगति थी काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाती है एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से। बौद्ध के लिए बौद्ध धर्म में इतना ही जो क्वेश्चन है, अगर ये वीडियो आप लोग देख लेते हैं, इतना क्वेश्चन आप लोग अच्छे तरीके से कर लेते हैं, तो आप लोगों को एक भी ऐसा क्वेश्चन नहीं दे, आप लोगों को एक भी क्वेश्चन में डाउट नहीं मिलेगा। मतलब सीधा सा है दोस्तों कि अगर आप लोग हमारे चैनल पे इस वीडियो को देख रहे हैं और अगर आप लोगों को वीडियो अच्छा लग रहा है तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके मुझे ज़रूर बताइएगा कि वीडियो आप लोगों को कैसा लगा। और इसमें कोई भी अगर इम्प्रूवमेंट करना हो, यानी कि कोई भी आप लोग अगर सुझाव देना चाहते हैं तो नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके आप लोग सुझाव दे सकते हैं कि हमें और क्या हम इस वीडियो में बेहतर कर सकते हैं और आपके लिए अच्छी से अच्छी कंटेंट की तैयारी करवा सकते हैं। मिलते हैं अपने अगले वीडियो में जो कि जैन धर्म से संबंधित है। अगला वीडियो जो दो हमारा होगा जैन धर्म से होगा। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए आप सबका वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।